नमस्कार दोस्ती, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि घास में कौन सा अम्ल पाया जाता है और इसके बारे में आपको हम काफ़ी अच्छी जानकारी देंगे। तो आप कह सकते हैं कि वीडियो आपके लिए काफ़ी अधिक उपयोगी रहने वाला है। मगर वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं और हम सबसे पहले बात करते हैं कि घास में कौन सा अम्ल पाया जाता है। ऑप्शन एक बेंजोइक अम्ल, ऑप्शन दो ऑक्जेलिक अम्ल, ऑप्शन तीन साइट्रिक अम्ल, ऑप्शन चार लैक्टिक अम्ल। तो दिए गए ऑप्शंस के आधार पर बताइए कि घास में कौन सा अम्ल पाया जाता है। अगर आप इसके उत्तर के बारे में नहीं जानते हैं तो आपको बता देते हैं कि घास में पाए जाने वाले अम्ल को बेंजोइक अम्ल के नाम से जानते हैं। यानी दोस्तों, आपने अब जाना कि बेंजोइक अम्ल जो है वही असल में घास के अंदर पाया जाता है और यह आपको अच्छी तरह से याद कर लेना है। दोस्तों, आपके लिए इतनी जानकारी काफ़ी नहीं है, बल्कि इसके अलावा आपको यह भी पता होना चाहिए कि बेंजोइक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या है, इसकी विशेषताएं क्या होती है और इसका उपयोग कहां पर किया जाता है। तो आइए इन सभी के बारे में बात करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि बेंजोइक अम्ल जो कि घास के अंदर पाया जाता है, इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है। दोस्तों, किसी भी अम्ल का एक विशेष प्रकार की रासायनिक संरचना होती है जिसे संक्षिप्त में रासायनिक सूत्र के रूप में लिखा जाता है और बेंजोइक अम्ल का रासायनिक सूत्र C seven H six O two होता है। यानी C seven H six O two जो होता है वही असल में बेंजोइक अम्ल का रासायनिक सूत्र माना जाता है। इसके अलावा दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि घास के अंदर पाए जाने वाले बेंजोइक अम्ल की विशेषताएं क्या होती है। दोस्तों, बेंजोइक अम्ल जो है वह घास के अंदर पाया जाता है और इसकी कई तरह की विशेषताएं होती हैं, जैसे कि यह हल्की, रंगीन, चमकदार, क्रिस्टलीय चूर्ण के रूप में होता है। इसका सूत्र C six H five C O O H या फिर कह सकते हैं कि C seven H six O two होता है। गलनांक की बात करें तो वह 122.4 डिग्री सेल्सियस और क्वथनांक 250 डिग्री सेल्सियस होता है। इसके अलावा दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि बेंजोइक अम्ल का या फिर कह सकते हैं कि घास में पाए जाने वाले बेंजोइक अम्ल का उपयोग कहां पर किया जाता है। इसका उपयोग फार्मास्यूटिकल उद्योग में एक संरक्षक दवा के रूप में भी किया जाता है। यह कई उत्पादकों जैसे त्वचा उत्पादों, नाखूनों और बाल उत्पादों, शिशु उत्पादों, स्तन उत्पादों में भी इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, अब हम एक बार अपन फिर से बात कर लेते हैं कि घास में कौन सा अम्ल पाया जाता है। दोस्तों, अब तक आपने ये जान लिया है कि दिए गए ऑप्शंस के आधार पर घास में पाए जाने वाला अम्ल बेंजोइक अम्ल होता है और ये आपको अच्छी तरह से याद करना है। साथ ही आपको ये भी याद करना है कि इसका रासायनिक सूत्र C seven H six O two होता है, क्योंकि यह सभी परीक्षा की दृष्टि से उपयोगी माने जाते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर आपने जाना कि घास में कौन सा अम्ल पाया जाता है। अगर आपके लिए जानकारी उपयोगी है तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।